हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानकारी देने वाले हैं Indocap SR capsule के बारे में। इसके यूजेस, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, साथ ही साथ इसके एमआरपी के बारे में हम आपको बताएंगे। बने रहे हैं वीडियो के लास्ट तक, और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेडिसिन से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर हम अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर करें तो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से अवश्य पहुंचे। दोस्तों, Indocap SR जो कि जैक्सन पाल फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बेची जाने वाली मेडिसिन होती है। बात करें इसके एमआरपी की तो एक सौ अड़तालीस रुपये का एक पत्ता मिलता है, जिसमें 10 टैबलेट्स पूरी पाई जाती हैं, यानी वन हंड्रेड फोर्टी एट रुपीज़ में आप इसे परचेस कर सकते हैं और 10 टैबलेट्स इसके एक स्ट्रिप में होती हैं। हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो दोस्तों, इसका जो कंपोजिशन है, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे, each capsule contains indomethacin I P seventy five M G, जो कि एस आर फॉर्म में है, सस्टेन रिलीज फॉर्म में दिया हुआ है। अब हम बात करेंगे कंपनी की, तो यह Jagsonpal pharmaceutical limited company के द्वारा बेची जाती है, जो कि एक भारतीय कंपनी है। इसके यूज की बात की जाए, यानी इस्तेमाल की बात की जाए, तो दोस्तों यह जो है एक दर्द निवारक के रूप में इस्तेमाल की जाने वाली मेडिसिन होती है। इसका जो उपयोग होता है Indocap SR का, दोस्तों किसी भी पेशेंट को रियूमेटाइड का दर्द है, आर्थराइटिस का दर्द है, इसके अलावा स्पॉन्डिलाइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस या फिर गाउट पेन, मांसपेशियों में दर्द है, इसके अलावा दोस्तों महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान दर्द जैसी कंडीशन में इस दर्द की दवा का जो है रोल होता है, दिया जाता है। इससे इन्फ्लामेशन से भी राहत मिलती है। Indocap capsule SR जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों, यह non steroidal anti inflammatory drugs होती है, यानी एनएसआईडी होती है। उन्हीं के जो है दवाओं के समूह से इसका जो है संबंध है। इसके यूज की बात की जाए तो दोस्तों इसका जो यूज है short term relief of pain, यानी जो है short term relief of pain, short term जो है यह किसी भी तरह के पेन से रिलीफ देती है। इसके अलावा इन्फ्लामेशन है शरीर में, कहीं पर स्वेलिंग वाली प्रॉब्लम आ गई है, जॉइंट्स वगैरह पर, जॉइंट्स और मसल्स वगैरह में कहीं दर्द है तो वहाँ पर भी यह काफ़ी हद तक कार्य करती है। क्या करती है दोस्तों, यह टैबलेट जो है मस्तिष्क में कुछ ऐसे रसायनों को ब्लॉक करती है जिनसे दर्द और बुखार उत्पन्न होते हैं, उन रसायनों को ही ब्लॉक कर देती है। यह रूमेटाइड आर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी स्थितियों में दर्द को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन होती है। अधिकतम मामलों में लाभ लेने के लिए दोस्तों डॉक्टर के निर्देश का पालन करें, जितने दिन तक डॉक्टर ने इसे रिकमेंड किया हो, और समय से इस दवा को जरूर लें, मिस डोज ना करें ताकि यह अच्छे तरीके से कार्य कर सके। बात करें Indocap SR capsule के साइड इफेक्ट के बारे में, तो इस कैप्सूल के लेने से कुछ पेशेंट में दोस्तों विजुअल डिस्टर्ब या फिर उल्टी, पेट में दर्द, मिचली आना, अपच, चक्कर आना, सुस्ती, ये थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है। हालांकि यह जो है बहुत ही रेयर किसी किसी पेशेंट में होता है और वह भी अपने आप ही ज़्यादातर ठीक हो जाता है, डॉक्टरों के पास ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हालांकि दोस्तों इस कैप्सूल के लेने से अगर आपको कोई बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट हो तो आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें, उसके बाद इसका यूज़ करें। इसके अलावा हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे आपसे इसी तरह के किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।